मध्य प्रदेश के लावा इस समय उरिशा के कई जिले भीशन बाड का सामना कर रहे हैं। यहां माहनदी खत्रे के निशान से उपर भे रही ही है। सड़के नदियों का हिस्सा बन गई हैं। बाड के चलते सामानिय जन जीवन पूरी तरह से अस्त्वियस्त हो गया है। राजियो के विशेश रहत आयुक्त के मताबिक बाड से प्रदेश के बीस जिलों में 14 लाग से ज्यादा आबादी प्रभावित है। रविवार तक बाड बारिश से 17 लोगों की मौत हो चुकी है। ज्यादा गाओं में बाड आने से जिन्दगी एकदम तितर बितर हो गई होगी। हम ये विज्वल्स देख रहे हैं स्क्रीन पर क्या है स्थिती जमीन पर। पहले तो मैं आपको बदाई दिता हूँ कि आपने हमारी बात को नेशनल स्थर में रख रहे हैं। जो लोगों के परिशान को दिखाने के डर रहे हैं। कि यहां का परिशान इतना नजुक हो गया कि लोग मरेंगे जिएंगे इसके उलजन में रहे हैं। पहले तो आपको नाया था फिर फनी फिर उसके बाद को बीड आया या फिर इसके बाद अभी फ्रॉड आया है। और इस फ्रॉड के वज़े से साहथ ओडिशा का अधे जिला पानी के अंदर है। और इसको कोई भी न्यूज दिखाने रहे। और सारे गाओं का अभी तो हमारी धान का बुगाई का पुचल रहा था। अभी धान का जितने भी मतलब स्टाटिंग रहा था। अभी हर जमीन अभी पानी के अंदर है। और किसान तो इससे बहुत परिशान है। और उसके बाद सबसे बड़ी दिक्कत की बात मैम यह है कि जितने भी कोईट सेंटर हुआ था। हर पंचायत में एक एक कोईट सेंटर हुआ था। और वो आस्रे सलता, बन्यास्रे सलता। और उसी कोईट सेंटर में अब लोग बहां पे रह रहे है। क्योंकि उनका घर डुब रहा है और वो चाहिका जागा था उसमें जाकर लोग रह रहे है। पता नहीं आगे आने वाले समय में इसका स्तिति क्या होगा। अभी साहिद प्लोड में भी लोग बच जाएगे। पर उसके बाद हमने तो बहुत सारे गाओं ऐसे गुमें देखे कि बहां पर बहुत सारे लोगों को सर्दी है, खासी है और फिवर भी है। तो यानि COVID का भी खत्रा मनरा रहा है और उस फ्रंट पर भी व्यवस्था जो है काफी खराब होगी। स्वास्थे सेवाएं, डॉक्टरों की, दवाईयों की उपलब्धता, क्या स्थिती है? तो इस ऐसे में इतनी बुरी स्थिती है, तो शासन प्रशासन की किस तरह की मुस्तैदी देख रही है? यहां पर मुझे लग रहा है कि स्थानू हो गया है सरकार यहां पर, लोगों का आवाज, लोगों का दिक्कत, आपका सरकार, चाहे पुप्रशासन कोई भी सुन नहीं रहे हैं, और सबसे बड़ी दुख की बात है कि लोग खाने के लिए चिरकार करें चात के उपर, लोग म लीफ वर्क आपका संगठन और आप लोग जो कर रहे हैं उसे जारी रखें, अपना ख्याल रखते हुए और हम उमीद करते हैं कि शासन, प्रशासन फौरी तोर पर महां पर मदद उपलब्द करा सके, शुक्रिया इस अपडेश के लिए